मरते वक्त भी गवाई देखे गिया है चारों के नाम से मेरे भाई को चार लोगों ने जान से मार दिया कल रात के दो धाई बजे के करीब चाकू से डंडों से उसको वार किया के लापा के जो तीज चोथी बार हुआ उसने बोला था सरे हम तो तेरे भाई को मार देंगे इस बन मेरा भाई बर गया जिराई चलते राई को थोड़ी ना मार दोगे अगर कोई उमार पिट कर रहा उसको भी एक अथपड मार के छोड़ देते पर जान क्यों ले लिए उसकी पहले मैंने तीन बर कंप्लेंदर्ज की अशोग भी अर्थाने पर कोई भी सुनवाई ने हुई क्योंकि अगर दस साल पंदरा साल निकलेंगे फिर किसी का मटर करेंगे और हमके उन्हों अपने आगों से कैसे देखूँगे कि मेरा भाई को मार के और यहाज लोग घूम रहे प्राधिक वारदाते थमने का नाम नहीं ले रही नमस्तार मैं हूँ आचल मित्तल और आप लोग देख रहे हैं तेज तर्रार दिले के आदर्शनगर्थ हानक शेत्र से एक दिल को देला देने वाली घटना मारे सामने आई दरसल एक युवक जिनका नाम सोलू बताये जा रहा है उनके उमर करीबन 24 वर्ष थे उनके उपर बीते दिन चाकूओं से वार कर दिया गया इस वक्त हम उनके घर पर मौझूद है जहां पर उनका परिवार भी हमारे साथ मौझूद है कल रात के दो धाई बजे के करीब चाकू से अधन्डों से उसको वार कर दिया झात के समय का जो भी वोचार लोगा बता रहे हो उनने आपका भाई पहले से जानता था कौन थे वो लो यहीं के हैं वह अगर मतलब इसी जगे के हैं इसी जेलर बाग के हैं वो चारो लड़े के एक तीनों एक भाई हैंगे और एक दूसरा फोई है जिसमें से एक को अभी पकड़ा गया जिसका नाम का रहा है बाकी तीनों अपने फैमिली के साथ भगए हुएंगे क्या कारण रहा है किस तरीके से हमला किया गया रहन नहीं पता कि कितनी जान क्यों ले लिए क्या कारण था अगर मां मार पीट का इ depths चोड़ कर देतें तो मिलाज करा ले लेते पर उसको जब तक उसकी जान नहीं गए तब तक मासे हाटे नहीं हो लो कि भाई ने पहले कभी बताया था ऐसा कुछ? गूम रही है, जारी है, बस बीड़ी कठा कर रही है, बीड़ा टारी है बसुछ नहीं करते हैं, मेरे भाई पे चार बर हमला हुआ, जो तीस चोथी बार हुआ, उसने बोला था, सरे हम तो तेरे भाई को मार देंगे, इस बार मेरा भाई बर गया। हमने बहुत पूछा, पुलिस वालों ने नामों में पूछा, लेकिन उसने नामों नहीं बताया। हमने बार का मर्डर उसके साथ हुआ है, उसके साथ दीपक था, वो भी जानता है, अभी भरत अधशनगर थाने में, उसने गवाई दिए सब के नाम पर, और वो मरते वक्त भी गवाई दे के गया है चारों के नाम से। कि नए केस दबे ना मेरा की कि लोता भाई तो और नहीं 10 न और 15 साल की सजा हो सीदे फासी सीदे कोट से निकलना चाहिए कि इन चारों को फासी मिलेगी क्योंकि अगर 10-15 साल निकलेंगे फिर किसी का मटर करेंगे और हमके उन्हों अपने आगों से कैसे देखोंगे कि मेरा भाई को मार को यहाज लोग भूम रहे हैं इसा नहीं चाहिए मुझे ना मेरा कागस दबना चाहिए ना मेरा केस दबना चाहिए मुझे नाम था पर भाई का सोनु जल्दी से जल्दी कारवाई हो तीनों को उठाया जाए और कोड तक पोचा जाए लेकिन यह नाहों कि तीनों गाउं गई हुए मैं नहीं ढूंड पारा मैं यह पुलिस वालों से नहीं सुनना चाहती है अभी तक पुलिस ने आपको आश्वासन दिया है कुछ क्योंकि रात के दो बज़े हुए हमारे पास कोई पुलिस नहीं आई नाई माहिला सो कोनों बात हुआ हम लोईडिसों से ना मर्दों से क्या बात ही क्या हुए तो जो नाई लिख के गए कोई सम्था नी दी गई कि ह हम ने पकड़ा है या हम पकड़ने वाले हैं या पता कर रहेा है कुछ ही नहीं नाई इऊ-पाइब लिए टेप भी आपने पुलिस में लोगों को नाम नहीं बताया था का रिंधिन दर लेकिन पुलिस वीयनाम पाइब तो ये तेन बर कईसे लेकρε कैस लेके 50 अजार पहले कितने पहले हमला हुआ था कितने समय पहले इन लोगों से लडाई जगड़ा रहता ही था लेकिन लडाई कारण क्या रहता था पहले ले तो थोड़ी ना लेकर पीछ पार तो यहां मार के फेक दिये थे उसकी बाद भी हरिंदर का हाथ है लेकिन उसको उठवाय नहीं गया और हरंदर अपने गाउं भाग गया पुलिस वालों ने इस केस को भी दबा दिया गया और बैस पैसे लेके मैं यह कहना चाहती प अपने आपको बेच रही है क्या पैसों से बेच रही अपने आपको यह फिर कुछ नहीं कर रही है फुलिस पूरे मामले में जो आयो है उनका नाम क्या है मैं जानती हूं लेकिन मैं जो भी अभी कंप्लेंट दर्ज हुआ है वह भारत नगर थाने पर अपके तीसरी बार च चार बार मारा यह उनके पदले खूंचे यह उसका मूझ तोड़ दिये थे एक पर हाथ पर तोड़ दिये थे इन से मामलों का आपको कारण पते किस वजह से हमला किया जादत था आपके बेटे के उपर मेरा बेटा सिर्फ काम करने जहां भी जिस रास्ते से जाता था उस र क मेरा बच्चा काम करने जहां गया SUS रख्थ कितने साथिए को लोग रहते कोई नहीं बचा काहि कर ता है कर एक पाइसे मिल जाता प्लिस किस एपन जरी किस लिए किसलिया किसलिया जो मेरा मदद नहीं करता है कंप कि मैं आभी अब नगला त्यूंगा ता अभी पूर तनीया को मारंगी साथ। किस समय कर दो अब उसने धमकी दिया चूटते ही कि अभी तो तेरे भाई को मारे उसके बाद एके करके सब को मारेंगे जो आरोपी है तो जेल में बंद है उनके घरवाले उनके रिलेटीव उनकी बहन उसकी मदर उनके अभी चूटते बोला एक्चली उनके हाथ पे चोट भी लगी अभी है कि मुझे पुलिस ली से डर नी लगता मैं पैसे दे के छुडवा लूँगे अपने बेटे को उसने ये वोला चूटते ही और अभी तो तुम्हारे भाई को मारा है उसके बाद एके करको सब को मारूँगी मेरे पापा को भी धंकी दिया अगर कल को कोई बात हो जाए तो चोटा बाई हूं आप आप आलोगी मेरे बाए को मारा है जो चार निक उनको वासी की सजा निए हमें कोई सब्सक्राइब हमें एक ही भाही था और वो भी नहीं रहा सिख भी और हुझा है आतो कि अशुख नहीं हैंजिए आश्यॉट अंभाई मेरे गानद दूख वितंधी लिए बिया से काम की आद है हो गार ऑद्ध मती और नहीं चुक्तं हुआ घरल और है वे maior अजी नो को पर उनको फांसी होनी चाहिए चारो कि चारो को सदर नहीं देना हमें और पुलीस जल्दी से जल्दी कारवाई करें ये Không आप जार्य कीलित सभाएगा घ्रो चाहरी पाजमाफ उनको के सब्सक्राósनीर पॉल्स को नहीं चाह गया तीन भागे में वाकि उसकी मम्मी उम्मी तो पूरी फैमली ही रहती है वहां से पकड़ सकते हैं पुलिस चाहे तो कुछ भी कर सकती है ना मैं तो फिर क्यों नहीं कर रही है 24 घंटे हो गए सो मरें 24 घंटे हम यहीं पड़े अभी तक पुलिस हमसे कोई कारवाई नहीं पूछी कुछ भी नहीं पूछा हम से मीडिया आ रही है बस पूछते में जा रही है हमें सिर्फ इंसाब चाहिए हमें उन चारों को फासी की जजा देनी है बस और कुछ नहीं चाह एक को पुलिस द्वारे गिरफतार कर लिया गया है हलाकि बाकी तीन जो है अपने परिवार के साथ यहां से फरार हो चुके है अब देखना यह होगा कि आखिरकार उन तीनों आरोपियों को पुलिस कब तक पकड़ती है मैं आपको बता दू यह वारदा जो है बीती रात द जब तीन से चार बार पहले सोनु के ओपर हमला किया गया था उनी शक्स दुआरा जो इस वक्त आरोपी पुरे मामले में बताय जा रहा है पुलिस दुआरा जो है उस वक्त कोई आक्शन क्यों नहीं लिया गया आखिरकार उन लोगों को गिरफतार क्यों नहीं किया गया आ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इससे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल न भूले। इसके साथ ही हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि दिल्ली से जूड़ी तमाम खबरों के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचें।